नमस्कार, मैं शिमला से राजेश मंडोत्रा, आप Divya Himachaltv देख रहे हैं। आज शाम के छः बज गए हैं और दिन भर की अपडेट जो आज की बड़ी खबरों की है वो आपके साथ हम इस बुलेटिन के जरिए साझा करेंगे। देखिए, आज बहुत सारी अपडेट एक साथ चल रही हैं कि राज्य मंत्रिमंडल की बैठक 25 तारीख को प्रस्तावित है, अगर उसी शेड्यूल के मुताबिक हुई, और उससे पहले जो कर्मचारियों से रिलेटेड बड़ी बड़े विवाद चल रहे हैं फाइनेंशियली खासकर, जिसको आप पे कमीशन का एरियर कह सकते हैं, और उसके साथ जो सीनियरिटी का इशू है, पेंशन का इशू है, और डेली वेजर्स का जो डेली वेजर्स की जो सर्विस है वो पेंशन के लिए काउंट करने के मामले हैं, उनको लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है, उसकी जानकारी आपको देंगे। और साथ में जो बड़ी सारी भर्तियों के विवाद चल रहे हैं उनको लेकर आपको ताज़ा अपडेट देंगे। देखिए, JOA 817 के अभ्यर्थियों ने आज हमीरपुर आयोग के बाहर धरना दिया था। शिमला में एक नोटिफिकेशन हो गई क्लास थ्री को लेकर, उस नोटिफिकेशन की बात आपको बताएंगे। कैबिनेट से पहले हलचल क्या है वो बताएंगे। क्लास थ्री को लेकर एक जो क्लास थ्री के सारे पोस्ट कोड हैं उनको लेकर जो नोटिफिकेशन आज हुई है उसकी बात करेंगे। टीचर अवार्ड पॉलिसी आज नोटिफाई की है राज्य सरकार ने, पहले कैबिनेट से डिसीजन हुआ था, लगातार दो तीन दिन आपने इसकी खबरें देखी, लेकिन आज 46 पेजेस की ये पॉलिसी जारी हुई है और इसमें किस तरह से जो अवार्ड लेने के लिए प्रक्रिया बदली जाएगी उस प्रक्रिया की बात आज आपको बताएंगे। कर्मचारी महासंघ जेसीसी को लेकर क्या नई अपडेट आई है वो आ, बता देंगे आपको अभी। और उसके साथ जो वेटनरी फार्मासिस्ट को लेकर अभी जो पहले अपॉइंटमेंट फिर विड्रॉल, उसके बाद कब ऑर्डर होंगे, आ, क्योंकि सेक्रेटरी से आज हमने इस बारे में पूछा था। कंप्यूटर टीचर शिमला क्यों पहुंचे हैं, HRTC कंडक्टर की अपडेट क्या है और जेबीटी बैच वाइज नियुक्ति का मामला कहां तक पहुंचा है, इन सब की बात करेंगे। पुलिस भर्ती में भी एक बड़ी प्रक्रिया में बदलाव हुआ है, वो जानकारी भी साथ में ऐड करेंगे और बाकी सारे मामलों के साथ शुरुआत करेंगे आज के इस बुलेटिन की। मौसम की अगर मैं बात करूं तो मौसम में जो मानसून है वो एक तरह से रूठ गया है। जो मौसम विभाग की प्रेडिक्शन है उसके मुताबिक भी बहुत जो परसेंटेज है लगभग अब 50 परसेंट तक को बात जाने वाली है कि जो बारिशें हैं वो himachal में कम हो रही हैं और जो पॉकेट्स में अगर बादल कहीं बरस भी रहे हैं तो सिर्फ पॉकेट्स में है, पूरे स्टेट का स्प्रेड जो है वो बारिश का नहीं है और इसके कारण जो नुकसान आगे होगा उसको लेकर ज़रूर चिंता है सिस्टम में। लेकिन जो बाकी चीज़ें चल रही हैं, जैसे आज भाजपा की दो दिवसीय बैठक प्रदेश कार्य समिति की जो ऊना में चल रही थी, आज उसका समापन हो गया, जिसमें दो राजनीतिक प्रस्ताव पारित किए गए हैं। एक तो यही है कि जो प्रधानमंत्री ने तीसरी बार नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने हैं, उससे संबंधित एक प्रस्ताव था, और दूसरा जो प्रस्ताव है वो विपक्षी दल कांग्रेस की अप्रोच को लेकर है पूरे देश भर के लिए, तो ये तो अलग बात है। लेकिन इसमें प्रदेश कार्य समिति की बैठक में मुख्य वक्ता के तौर पर केंद्रीय ऊर्जा मंत्री और शहरी विकास मंत्री खट्टर साहब को बुलाया गया था, जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, और उन्होंने जो बात वहाँ कही है, उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी एक मृग मृचिका से जो परेशान है और उनको इस चुनाव में नेता प्रतिपक्ष का पद मिल गया तो वो उसी में ऐसे सेलिब्रेट कर रहे हैं जैसे उनको सत्ता मिल गई हो। दूसरी तरफ जयराम ठाकुर ने ज़रूर एक सवाल किया है आज इसी बैठक के ज़रिए कि जो कांग्रेस पार्टी किस बात का ढोल पीट रही है ये उन्हें समझ नहीं आ रहा। उनके विधायक उपचुनाव में भी लोकसभा में तो जो 68 विधानसभा क्षेत्र हैं उनमें से 61 विधानसभा क्षेत्रों में भाजपा जीती है, कांग्रेस को सिर्फ सात विधानसभा क्षेत्रों में लीड मिली है, बढ़त मिली है। और विधानसभा उपचुनाव में भी कांग्रेस 40 ही हुई, लेकिन हमने तीन एमएलए और ऐड कर दिए हैं। पहले जो सरकार बदलने, सरकार गिराने, सरकार गिरने की जो बातें की जा रही थी भाजपा नेताओं की ओर से, वैसी आज कोई बात नहीं की गई। तो ये तो अब बीजेपी की जो बैठक दो दिन की थी उसकी बात है। अगली बात करें अगर हम तो वो है मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और अब केंद्रीय ऊर्जा और शहरी विकास मंत्री मनोहर लाल खट्टर के साथ चंडीगढ़ में हिमाचल भवन में जो बैठक हुई है वो बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर आज है। और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुख्यमंत्री ने इनके साथ बैठक वैसे शिमला में प्लान की थी, बाद में दोनों का संयोग ऐसा बना कि चंडीगढ़ में बैठक हो गई। और इस बैठक में अमृत मिशन जो है, जो अटल नवीनीकरण एवं शहरी परिवहन मिशन है, अमृत मिशन, इसके लिए मुख्यमंत्री ने कहा कि पहाड़ी राज्यों में क्योंकि जनसंख्या के आधार पर फॉर्मेट है बजट का, तो उस फॉर्मेट को बदला जाना चाहिए पहाड़ी राज्यों के लिए, और himachal के लिए भी केंद्र सरकार इस फॉर्मेट में बदलाव करे ताकि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन हो या फिर केंद्र सरकार की ग्रांट्स हो, उसमें himachal को अलग से उसका लाभ मिल सके। दूसरी बात, जो जाठिया देवी में टाउनशिप एक विकसित करने को लेकर प्रपोजल himachal सरकार ने सौंप रखा है, उसको लेकर जल्दी फैसला लेने की मांग की गई है मुख्यमंत्री के द्वारा, ताकि राज्य सरकार इस प्रपोजल पर आगे काम कर सके। होम स्टे को झटका लगेगा। himachal में 4000 से ज्यादा होम स्टे हैं, लगभग होटल और होम स्टे बराबर बराबर ही हैं। होम स्टे को लेकर चलन इसलिए अचानक बढ़ गया था क्योंकि होम स्टे में टैक्स फ्री है, इसमें टैक्स नहीं होता था। अब राज्य सरकार ने कुछ शिकायतें आने के बाद एक कैबिनेट सब कमेटी बनाई। इस कैबिनेट सब कमेटी की दो बैठकें हो चुकी है, तीसरी बैठक 22 तारीख को फिर से सचिवालय में बुलाई गई है। इस कैबिनेट सब कमेटी में जो पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह हैं वो भी हैं, और उन्होंने आज ये कहा है कि जो होम स्टे हैं 4000 से ज्यादा, इनको बिजली पानी अब कमर्शियल दरों पर मिलेगा। जो पहले डोमेस्टिक दरों पर मिल रहा था वो कमर्शियल दरों पर मिलेगा। राज्य सरकार कोई नया टैक्स या सेस भी इन पे लगा सकती है। और तीसरी बात यह कि जो 118 की परमिशन लेकर जिन्होंने घर के लिए परमिशन ली और बाद में होम स्टे बना लिया, उनको भी कमर्शियल इसको वहां तो होम स्टे परमिसिबल ही नहीं होगा। तो ये जो दो तरह की बदलाव हैं वो इसमें किए गए हैं और 22 तारीख की बैठक में ये सिफारिशें फाइनल हो जाएँगी और उसके बाद इन सिफारिशों को कैबिनेट में रखा जाएगा ताकि अगला जो डिसीजन है वहाँ लिया जा सके। अभी देखिए जो नए विधायक तीन चुनकर आए हैं, चाहे वो देहरा से कमलेश ठाकुर हों, नालागढ़ से जो हैं वो हरदीप बावा हों और जो तीसरा हमीरपुर से बीजेपी के आशीष शर्मा हों, दो कांग्रेस एक बीजेपी, इनकी जो ओथ है वो विधानसभा में होगी, ये होगी 22 तारीख को और 23 जुलाई को 11 बजे से 5 बजे तक जो नए विधायक हैं, 26 विधायक इस विधानसभा में अब हो गए हैं जो फर्स्ट टाइम चुनकर आए हैं, उनकी जो ट्रेनिंग है पूरे दिन की वो विधानसभा में होगी और 23 तारीख को इस ट्रेनिंग को रखा गया है। एचपीयू में आज भी एक गेट मीटिंग हुई है, हंगामे की शुरुआत आप इसको कह सकते हैं। गैर शिक्षक कर्मचारी संघ ने कर्मचारियों की कमी को लेकर ये गेट मीटिंग वीसी कार्यालय के बाहर की है। 400 से ज़्यादा पद यूनिवर्सिटी में खाली हैं, ऐसा इन्होंने कहा, और स्थायी कुलपति ना होने के कारण जो यूनिवर्सिटी का नुकसान हो रहा है, इसको जो गैर शिक्षक कर्मचारी संयुक्त समन्वय समिति है ये, इन्होंने कहा कि अब रेगुलर तौर पर आगे जो विरोध प्रदर्शन होंगे ताकि इस मांग को पूरा किया जा सके और जो खाली पद हैं उनको भरा जा सके। एक बड़ा महत्वपूर्ण सब्जेक्ट हमारे व्यूअर्स के लिए, चाहे वो शहर हो, चाहे गाँव हो, चाहे युवा हो, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे महिलाएँ हों, जो ये साइबर ठगी है या किसी भी तरह के मामले जो ठगी के हैं, उनमें एक नया एक ट्रेंड सामने आया। वैसे इसका प्रयोग कई जगहों पर पहले हो चुका है, सिम वेरिफिकेशन के नाम पे। चौपाल उपमंडल में एक व्यक्ति को, ये पुलिस थाना चौपाल में, ये गाँव झाखड़ का निवासी है, श्यामलाल इनका नाम है, फोन पे मैसेज आया कि आपका सिम ब्लॉक हो गया है और इसका केवाईसी आप दोबारा से करें, नहीं तो ये होगा नहीं और आपको डुप्लीकेट सिम लेनी पड़ेगी। सिम इनकी बंद हो गई, उसके बाद ये इन्होंने डुप्लीकेट सिम ले ली। शिकायतकर्ता ने बताया कि उसके बाद उस उसे एक मैसेज आया, उसके बैंक खाते से तीन लाख चार हजार तीन सौ बाईस रुपए ट्रांसफर हो गए कहीं और। अब इन्होंने शिकायत दी है, साइबर ठगों की तलाश पुलिस किस तरह से करती है, कर पाएगी नहीं कर पाएगी, ये एक अलग मसला है। लेकिन अगर ऐसा कोई मैसेज आपको आए मोबाइल सिम को लेकर ब्लॉक हो गया है, केवाईसी करवाइए, कुछ ऐसा करिए वैसा करिए, ऐसा ही बैंक अकाउंट को लेकर भी हो सकता है, तो अलर्ट रहें, सावधान रहें। सावधानी में ही बचाव है, पैसा रिकवर करने में बाद में बहुत दिक्कत होती है और इस तरह के ठगी के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। अब जो बात है वो करते हैं कि जो अफसर दिल्ली दौड़े हुए हैं उनकी। देखिए आज एक नया ऑर्डर आ गया और वो नियुक्ति के आदेश हैं। प्रियतु मंडल जो सेक्रेटरी हैं पंचायती राज विभाग के, प्रियतु मंडल, इनका अपॉइंटमेंट भारत सरकार ने कर दी। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय water and sanitation institute Kolkata में।
ये डायरेक्टर होंगे उस इंस्टीट्यूट के, केंद्रीय जल मंत्रालय के अधीन ये है। ये कोलकाता के ही रहने वाले हैं और होम स्टेट में अब ये काम करेंगे। इससे पहले अमनदीप गर्ग और ए शाइना मोल जो है उनको एनओसी मिल गया है। उससे पहले आपने देखा होगा मनीष गर्ग जो प्रेजेंटली मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं उनको भी एनओसी मिल चुका है, लेकिन वो रुके हुए हैं सिर्फ इलेक्शन कमीशन की क्लियरेंस के कारण, क्योंकि यहाँ उपचुनाव और लोकसभा चुनाव आ गए थे, तो वो भी जाने वाले हैं। आशुतोष गर्ग इससे पहले चले गए हैं। इसके अलावा कुछ और आईएएस अधिकारियों ने अप्लाई कर रखा है, तो himachal के जो आईएएस अधिकारी हैं वो अब यहाँ टिकना नहीं चाहते। अब इसका रीज़न क्या है ये सरकार बता सकती है, लेकिन आने वाले दिनों में हमें ये संकट देखने को मिलेगा क्योंकि अफसरों की बहुत कमी हो जाएगी। कंप्यूटर टीचर की बात कर लेते हैं। देखिए, आज शिमला में, शिमला की सड़कों पर चाहे ओकओवर मुख्यमंत्री निवास से लेकर राज्य सचिवालय तक जो कंप्यूटर टीचर हैं, महिलाएँ हैं, पुरुष हैं, ये बड़ी बड़ी, बड़ी संख्या में यहाँ घूमते हुए दिखे हैं। ये मुख्यमंत्री से मिलने आए थे, इनको लगा था कि सीएम आज दिल्ली से आ जाएँगे और उसके बाद ये मिल पाएँगे, लेकिन चंडीगढ़ मीटिंग के कारण वो लेट हो गए। मुख्य मकसद ये है कि अभी जो स्कूल लेक्चरर, कंप्यूटर एप्लीकेशन, जो कंप्यूटर साइंस के जो पद निकले हैं ये 769, ये उनके जो भर्ती नियम हैं उनको लेकर ये कह रहे हैं 1300 टीचर हैं, ये कम से कम ये कह रहे हैं कि एक मुश्त इन्हीं को इन पदों के अगेंस्ट भर्ती किया जाए और कोटा के बजाय सिर्फ ये पद इन्हीं को दिए जाएँ। जबकि जो दूसरे हैं जो ओपन कैटेगरी से आकर इन पदों के अगेंस्ट अप्लाई करना चाहते हैं उनके रास्ते ब्लॉक कर दिए गए हैं, क्योंकि भर्ती नियम इस तरह के बनाए गए हैं कि जो एक्सपीरियंस चाहिए एक्सपीरियंस उनके पास है नहीं, और जो चाहे वो हायर क्वालिफिकेशन के हैं वो इन पदों पे अप्लाई कर नहीं सकते। और जिनके लिए ये पोस्ट एडवर्टाइज की गई हैं वो कह रहे हैं कि हमें पूरे पद ये दे दें और वो पाँच फीसदी दस फीसदी कोटा जो भी भर्ती नियमों में इनके नंबर दिए गए हैं एक्सपीरियंस के, उसके बजाय ये सारे पद इनको दे दिए जाएँ। आज इनसे बात करने की, इनसे इन, इनसे वन टू वन करने की कोशिश भी की गई, लेकिन इन्होंने क्योंकि पहले ये रिक्वेस्ट की कि हमने पहले मुख्यमंत्री से मिलना है, अपनी बात कहनी है, फिर जो आश्वासन इनको मिलता है उस ढंग से आगे मीडिया से बात करेंगे। तो अभी तक इनकी मुलाकात हुई है नहीं हुई है ये अपडेट अभी ताज़ा नहीं आया है, लेकिन ये मसला भी क्योंकि भर्ती नहीं शुरू हो गई है और बड़ी लंबे विवाद के बाद शुरू हुई है, क्योंकि हाई कोर्ट ये मामला पाँच साल से ज़्यादा टाइम तक वहां अटका रहा। अगली बात, पुलिस भर्ती में बदलाव की करेंगे। देखिए, पुलिस भर्ती में बदलाव एक बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि बहुत सारे जो हमारे व्यूअर हैं, जो युवा हैं, जो कांस्टेबल की भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वो इंतजार कर रहे हैं कि इसमें एप्लीकेशन आवेदन में देरी क्यों हो रही है। देखिए, जो रूल्स बनाए गए थे इस बार पुलिस भर्ती के, उन रूल्स में जो डिस्ट्रिक्ट कैडर कैसे आइडेंटिफाई होगा या कैसे नोटिफाई होगा, उसको लेकर क्लियर जो क्लैरिटी नहीं थी। इस कारण जब भर्ती की रिक्विजिशन लोक सेवा आयोग को भेजी गई तो लोक सेवा आयोग ने इसमें ऑब्जेक्शन लगा दिए थे और इस ऑब्जेक्शन के बाद ये फाइल फिर पुलिस मुख्यालय और जो लोक सेवा आयोग और होम जो होम डिपार्टमेंट है सचिवालय का, उसके बीच में घूमती रही। 18 जून को कैबिनेट की बैठक हुई। उस बैठक में एक साल इनकी एज की छूट दे दी गई और इस एज के कारण 26 वर्ष तक सामान्य उम्मीदवार, 28 वर्ष तक एस सी एस टी वाले, ओबीसी वाले और जो खिलाड़ी हैं वो उनतीस वर्ष तक भी इसमें अप्लाई कर सकेंगे। लेकिन अब एक नया रास्ता निकला है। पहले का इसको ऐसा था कि कहीं कैबिनेट में नहीं भेजना पड़े, लेकिन ऐसा नहीं है। अब बात यह हुई है कि पहले तो 1226 पद जो पहले कांस्टेबल भर्ती के लिए थे, उसमें पुलिस मुख्यालय ने 30 या इकतीस पद और ऐड किए हैं जो बैकलॉग के थे, तो ये पोस्टें और बढ़ जाएंगी और ये बारह सौ छप्पन सत्तावन के आसपास पोस्टें बन जाएंगी। एडवर्टाइज भी जल्दी होने वाली हैं क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कैडर को लेकर ये रास्ता निकाला गया है। पुलिस मुख्यालय ने ये कहा है लोक सेवा आयोग को कि स्टेट मेरिट से आप ये भर्ती करिए। भर्ती एजेंसी लोक सेवा आयोग है और स्टेट मेरिट का मतलब यह है कि जो पोस्टें एलोकेट कर दी गई हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, वो एडवर्टाइज तो डिस्ट्रिक्ट वाइज ही होंगी, लेकिन उनमें नियुक्ति और आवेदन स्टेट के हिसाब से होंगे। मतलब जो व्यक्ति कांगड़ा का है वो शिमला में भी अप्लाई कर सकेगा, या फिर वो कांगड़ा में भी अप्लाई करेगा तो उसको ऑप्शन देने हैं कि वो पोस्टिंग कहाँ लेना चाहता है, और वो ऑप्शन उसको मिलेंगे मेरिट के हिसाब से। अगर उसकी मेरिट कम है तो उसको कांगड़ा नहीं मिलेगा, फिर उसको दूसरा डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगा। इस कारण जो एक डिस्ट्रिक्ट का जो कोटा है उसमें दूसरे डिस्ट्रिक्ट के अभ्यर्थी नियुक्ति पा सकते हैं, ये व्यवस्था इसमें रहेगी। आगे जैसे पोस्ट एडवर्टाइज होगी उस व्यवस्था उसमें क्या रहती है उसके बारे में हम आपको तब नए सिरे से अपडेट करेंगे। एक छोटी सी जानकारी यूनिवर्सिटी से आ रही है कि एचपीयू ने बीए सेकेंड ईयर का रिजल्ट घोषित कर दिया है, जो 84.10% रहा है और इससे पहले जो कई तरह के रिजल्ट हैं वो ऑलरेडी घोषित किए जा चुके हैं। पुलिस भर्ती के बाद अगर बात करें JBT नियुक्ति की, देखिए जेबीटी बैच वाइज नियुक्ति को लेकर जो अपडेट हमारे पास अभी तक है और जो बहुत सारे कैंडिडेट भी इस बारे में अपडेट चाहते हैं उनको लेकर ये बता दें कि पहले व्यू तो यही है कि जो रैशनलाइजेशन की प्रक्रिया को पहले पूरा कर लिया जाए। सचिवालय के जो एजुकेशन के अधिकारी हैं उनका ये मत है कि पहले जो रैशनलाइजेशन होनी है उसको कर लिया जाए, क्योंकि साढ़े सात सौ के आसपास स्कूल ऐसे हैं जिनको या तो मर्ज करना पड़ेगा या क्लोज करना पड़ेगा, जहां पांच से कम बच्चों की स्ट्रेंथ है, और इन बच्चों की स्ट्रेंथ के कारण ही टीचर की पोस्ट यहां से परमानेंटली ट्रांसफर करनी पड़ेगी। इसीलिए जो इशू है जेबीटी की अपॉइंटमेंट का, वो बीच में अटका हुआ था। इसके बावजूद आज एक और सूचना ये आ रही है कि एलिमेंट्री ने जो स्टेशन लगाए हैं डिपार्टमेंट्स ने, वो उसमें से इन साढ़े सात सौ स्कूलों में स्टेशन नहीं लगे हैं, इसीलिए इनको छोड़ दिया गया है। इसलिए जो नियुक्ति की लिस्ट है वो मंडे तक आ भी सकती है, मंडे ट्यूसडे तक। इशू सिर्फ इस, इस, इसमें इतना है कि जो रैशनलाइजेशन के साथ साथ स्कूल ऑफ एक्सेलेंस घोषित होने हैं एलिमेंट्री में भी, उसमें कई ऐसे स्कूलों से भी पोस्ट शिफ्ट होनी है, with with post teacher shift होना है, जिनको क्लोज नहीं किया जाना है, लेकिन वहां से सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के लिए पोस्ट शिफ्ट होगी। मे भी सरकार इसको लेकर कुछ व्यू ले, वो पता लगेगा मंडे को ही। लेकिन रैशनलाइजेशन की प्रक्रिया पूरी होने से पहले भी टीजीटी नियुक्ति, जेबीटी नियुक्ति की लिस्ट जो है वो आ सकती है। ये अभी ताज़ा अपडेट अभी तक का है। इसके बाद HRTC कंडक्टर की बात कर लेते हैं। HRTC कंडक्टर की जो पोस्टें हैं उनको भरने के लिए दो सौ सत्तावन पहले ये पोस्ट थी, इनको भरने के लिए जल्द नियुक्ति मिलेगी। आज बीओडी की मीटिंग थी, उसमें उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने जल्द इनको नियुक्ति देने के लिए कहा है। कल या परसों या मैक्सिमम मंडे तक ये नियुक्ति मुझे लगता है हो जाएगी, क्योंकि एचआरटीसी ने इनके इनकी नियुक्ति को लेकर जो इंटरनल एक्सरसाइज है वो कर रखी है। और एचआरटीसी ने बीओडी में आज दिहाड़ी जो है 375 से बढ़ाकर 400 कर दी। डीजल बसें 250 खरीदने के फैसला हो ही गया है, 100 टेम्पो ट्रैवलर खरीदी जाएंगी। और जो इसका बेड़ा है वॉल्वो का वो पूरी तरह से बदला जाएगा, ये डिसीजन पहले हो चुका है, आज रिकन्फर्म हुआ है बीओडी की मीटिंग में। अब वेटरनरी फार्मासिस्ट की बात कर लेते हैं, जिनको 16 तारीख की शाम को अपॉइंटमेंट ऑर्डर दिए गए, 17 तारीख को विड्रॉ कर लिए गए। अब नए ऑर्डर कब होंगे इसकी ताज़ा अपडेट अब हम लाए हैं। देखिए आज क्योंकि दिल्ली से आज ही पशुपालन के जो सेक्रेटरी हैं राकेश कंवर जी वो लौटे थे, आज हमने उनसे बात की और इसमें राकेश कंवर जी ने एक बात कही कि ये जो नियुक्ति के आदेश थे, ये इनका जो विवाद हुआ था वो कुछ स्टेशन लगाने को लेकर विवाद हुआ था। कुछ जो स्टेशन लिस्ट में लगाए गए थे दो तीन वो गलत लगा दिए गए थे, कुछ में जो स्टेशन है वो डबल लगा दिए गए थे। और ये जो डबल स्टेशन लगे थे इसके कारण जो शिकायत फ़ोन पे मिली और कुछ जो एमएलएज थे उनकी तरफ से भी मुझे लगता है शिकायत मिली होगी इनको मुख्यमंत्री को, क्योंकि वो साथ ही थे उस दिन, दिल्ली के दौरे पे इन्होंने जाना था। और उसके बाद ये मामला सामने आया सरकार के। फिर इन स्टेशन को करेक्ट करने के बजाय डिसीजन ये हुआ कि फिलहाल इसको विड्रॉ कर लिया जाए और फिर विड्रॉ करने के बाद जब नए सिरे से लिस्ट निकलनी है तो वो हो, वो हो। और आज राकेश कंवर जी ने कहा कि जल्दी ये लिस्ट दोबारा से नियुक्ति की लिस्ट निकल जाएगी, इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और जैसे ही इसमें कोई नई अपडेट होगी उसकी और जानकारी जो भी होगी वो हम आपको अलग से देंगे। अब अगली बात करते हैं JOA IT 817 की, और इसी के साथ हम बात करेंगे क्लास थ्री की नोटिफिकेशन की भी।
तो पहले बात कर लेते हैं JOAIT 817 की, और इसमें आज अभ्यर्थियों ने, क्योंकि इनको रिजल्ट चाहिए था, himachal हाई कोर्ट में जो फैसला पिछली बार लगा था पिछले पोस्ट कोड के एक एग्जीक्यूशन पिटीशन के कारण, उसमें राज्य सरकार की ओर से ये कहा गया था कि 16 जुलाई तक रिजल्ट घोषित होने की संभावना नहीं है। तो फिर कोर्ट ने आगे इंटरिम ऑर्डर कोई पारित नहीं किया, लेकिन आ, सरकार को एक तरफ राज्य चयन आयोग को इस केस की सुनवाई का इंतजार था, दूसरी तरफ राज्य चयन आयोग में जो रिजल्ट बना है 817 का, उसकी एक एक कैंडिडेट की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुई थी या बाकी जो रिजल्ट बना था उसकी वेरिफिकेशन राज्य चयन आयोग के जो चेयरमैन हैं वो पृथ्वी जी नए सिरे से कंफर्मेशन करने के लिए कर रहे हैं, तो उनको भी थोड़ा सा टाइम लगना था। ऐसे में आज अब अभ्यर्थी जो थे उनके सब्र का बाँध टूटा। वो हमीरपुर चयन आयोग के जो गेट है उस पर उन्होंने धरना दिया, उन अधिकारियों से वहां बात की। लेकिन इसी के साथ आज शिमला में नई एक अपडेट हो गई और वो अपडेट है जो क्लास थ्री की सारी भर्तियां हैं उनको वापस लोक सेवा आयोग से लेकर वापस राज्य चयन आयोग को देने को लेकर नोटिफिकेशन हो गई है, जिसको कैबिनेट ने किया था। अब इसमें दो तरह की चीजें हैं जो आपके समझने की है। पहला, जो आज नोटिफिकेशन हुई है उस नोटिफिकेशन में यह कहा गया है कि process of selection and recommendation for making recruitment to all group C post except six post codes, company commander, JOA accounts, junior auditor, Ayurvedic pharmacy officer, assistant mining inspector and mining inspector. इन छह पोस्ट कोड के अलावा बाकी सभी जो ग्रुप सी यानी क्लास थ्री की पोस्ट हैं वो जो हैं वो अब राज्य चयन आयोग के प्रीव्यू में रहेंगी। लोक सेवा आयोग के दायरे से इनको निकाल दिया गया है। ये नोटिफिकेशन कार्मिक विभाग ने जारी कर दी है राज्य सरकार की अनुमति से। और जो छह पोस्ट कोड हैं जो मैंने अभी आपको गिनाए वो लोक सेवा आयोग के पास हैं, ऑलरेडी एडवर्टाइज हो, या तो हो गए हैं या चार पोस्ट कोड होने वाले हैं जिनकी जानकारी हमने आपको कल भी दी थी। इनके एग्जाम राज्य लोक सेवा आयोग सितंबर में लेगा, जो कल हमारे से बात हुई थी उस शेड्यूल के मुताबिक। तो इसके अलावा बाकी सारे पोस्ट कोड राज्य चयन आयोग को दे दिए गए हैं। JOAIT 817 का रिजल्ट घोषित करने में यह भी एक टेक्निकल टेक्निकल हिच थी, क्योंकि इस इस नोटिफिकेशन के जरिए ही JOAIT 817 अब राज्य चयन आयोग के मैंडेट में पूरी तरह गया है। तो ये एक बड़ी अपडेट आज सामने आई है जिसकी जानकारी हमने आपको दी। अब इसी के साथ दूसरी बात यह है कि जिन 20 या 21 पोस्ट कोड को कैबिनेट ने जो राज्य चयन आयोग को भेजने, रिजल्ट घोषित करने के लिए भेजने के लिए फैसला लिया था। 18 जून का यह डिसीजन था। लेकिन जब फाइल वापस कैबिनेट से आई तो उसमें यह रिकॉर्ड हुआ है कि कैबिनेट मुख्यमंत्री को इस बारे में फा, फाइल पर डिसीजन लेने के लिए अधिकृत करते हैं। तो अब जब मुख्यमंत्री चाहेंगे तब वो 20 या 21 पोस्ट कोड घोषित करने के लिए राज्य चयन आयोग को दिए जाएंगे। ये अब जो इसमें अड़चन है बीच में, अगर वो एक साथ दे देते हैं तो एक साथ हो जाएगा, अगर एक एक करके देते हैं तो एक एक होगा। वो फिर अब मुख्यमंत्री कार्यालय के ऊपर है कि वो किस तरह से आगे राज्य चयन आयोग को देते हैं। लेकिन आज सरकार ने लोक सेवा आयोग के मैंडेट से बाहर इनको क्लास थ्री की पोस्ट को कर दिया है ताकि राज्य चयन आयोग पूरी तरह से अब क्लास थ्री की भर्तियों को देख सके। अब बात करते हैं कर्मचारी महासंघ की, जेसीसी की। देखिए, एक जो कर्मचारी महासंघ बना था प्रदीप ठाकुर की अध्यक्षता में, जिसमें मैक्सिमम एनपीएस के लोग हैं, एनपीएस का ही संघ है जो वो इसमें अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ में इलेक्शन के बाद उन्होंने अपना दावा किया था और उन्होंने जो राज्य सरकार को रिप्रेजेंट किया है जेसीसी के लिए, वो रिप्रेजेंटेशन कार्मिक विभाग के पास आ गया है, लेकिन उसके बाद उस पर कुछ नहीं हुआ। अब दूसरा जो गुट है त्रिलोक ठाकुर वाला राजपत्रित कर्मचारी महासंघ का, इन्होंने भी आज बैठक कर ली और ये कह दिया कि हमारे साथ जेसीसी की बैठक हो। सरकार से मांग किया कि बैठक के लिए जल्दी बुलाया जाए और आ, उसके बाद जो कर्मचारियों के मुद्दे हैं ताकि उनको सुलझाया जा सके, जो पिछले डेढ़ साल से पेंडिंग हो गए हैं, और वो जो चाहे वो एरियर को लेकर है, बाकी भत्तों को लेकर है, डीए को लेकर है या प्रमोशन चैनल को लेकर है। तो अभी किसी भी संघ को राज्य सरकार ने मान्यता नहीं दी है। इसी कारण जो ये दूसरा गुट है त्रिलोक गुट, त्रिलोक ठाकुर वाला, इन्होंने भी अपनी डिमांड सरकार के सामने रखी है। इसके बाद अगली बात अगर करें तो जो अगली बात है वो है टीचर अवार्ड की। देखिए, हमने जो राज्य सरकार ने टीचर अवार्ड पॉलिसी में बदलाव किया है, उस बदलाव को लेकर सबसे पहले आपको बताया था कि छह बड़े बदलाव उसमें हो गए हैं। उसमें एक नॉमिनेशन बेस ऐड किया गया था, बाकी चीज़ें बड़ी बहुत सारी थी उसमें, नंबर का क्राइटेरिया है मार्क्स का, वो कल आप दिव्य हिमाचल में विस्तार से देख सकते हैं। 46 पेज की नोटिफिकेशन आज हुई है और इसी के साथ इसी शिक्षा सत्र से जो अवार्ड मिल रहे हैं वो भी इसी के दायरे में आ जाएंगे। और दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें दो नई चीजें और ऐड की गई हैं जहां तक मार्क्स की बात है। अगर टीचर का अपना बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ता है तो 10 नंबर मिलेंगे अवार्ड के लिए। अगर टीचर की जो अपनी अटेंडेंस है वो पूरी होगी तो उसके भी मार्क्स मिलेंगे। अगर वो छुट्टी पे होगा, एब्सेंट होगा, टूर पे होगा, एसोसिएशन के काम से बाहर होगा, तो फिर वो मार्क्स उतने कट करते जाएंगे।
और अगर अटेंडेंस अच्छी होगी तो नंबर अच्छे मिलेंगे। दूसरा ये है कि जो मार्क्स का जो क्राइटेरिया है उसको आप कल खबर में ज़रूर एक बार देखें और उसके बाद ही इस बार के जो टीचर अवार्ड हैं उसके लिए भी अप्लाई किया जाएगा। दूसरी जो बात है, बच्चा कैसे अवार्ड दिलाएगा? अगर अपना बच्चा स्कूल में सरकारी में है तो दस नंबर तो पक्के हो गए। अगर जिस क्लास को टीचर पढ़ाता है उस क्लास के बच्चे अगर टीचर की रेटिंग अच्छी करते हैं, क्योंकि उन बच्चों से पूछने के लिए एक दल टीम जाएगी उस स्कूल में जो अप्लाई करेगा टीचर अवार्ड के लिए, फिर बच्चों से फीडबैक लिया जाएगा कि उस टीचर को उसका पढ़ाने का तरीका कैसा है, कैसा पढ़ाते हैं, आपको समझ आता है नहीं आता, और प्रिंसिपल से भी फीडबैक लेंगे, टीचर से भी लेंगे। तो ये जो ये बच्चे हैं, बच्चों का फीडबैक इसमें इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ये दूसरी बात हो गई। अब अगली बात जो इसमें है वो है कैबिनेट से पहले जो हलचल चल रही है कर्मचारियों के मामलों को लेकर, जो कोर्ट से कर्मचारी केस जीत कर आए हैं। देखिए, राज्य सरकार के सामने मुश्किल परिस्थिति है फाइनेंशियली, ये किसी से छिपा नहीं है। 500 करोड़ का लोन लिए बगैर हम महीने की सैलरी अभी नहीं दे पा रहे हैं। ऐसी सिचुएशन में पाँच बड़े केस राज्य सरकार के गले पड़े हुए हैं, जिनकी बात हम आपके साथ बीच-बीच में करते रहते हैं। इसमें देखिए, Surendra Kumar Rana versus state of Himachal Pradesh, सचिवालय से एसओ रिटायर हुए, रिटायरमेंट के बाद इन्होंने रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए केस किया और उस केस में 6% ब्याज के साथ भुगतान करने के ऑर्डर हाई कोर्ट ने कर रखे हैं। ये वहां पर कंटेम्प्ट पिटीशन में चले गए हैं। कंटेम्प्ट पिटीशन में राज्य सरकार ने कहा कि राज्य सरकार की फाइनेंशियल स्थिति ठीक नहीं है, इसीलिए और टाइम इसमें दिया जाए। कोर्ट ने कहा कि और टाइम आपको नहीं मिलेगा, तीन हफ्ते का टाइम फाइनली दिया गया है और उसके बाद इसको लागू करना होगा। दूसरा केस है बालो देवी वर्सेस स्टेट। ये केस जो है वो डेली वेज जो सर्विस है उसको पेंशनरी बेनिफिट के लिए काउंट करने का है कई विभागों में, खासकर पीडब्ल्यूडी, जल शक्ति, इस तरह के विभागों में जहां डेली वेजर्स लगाए जाते थे वहां इसका इंपैक्ट है। एजुकेशन ने इसको लागू भी कर दिया है, लेकिन बाकी विभागों ने इसको करना है। Doctor Sunil Kumar versus state, ये जो बैलेंस एरियर है पे, पेंशन और पे का ग्रेचुटी के साथ, ये भी रिटायरी के साथ साथ का ही केस है, उसको लागू करने की बात है। एजुकेशन फिर इसको लागू कर चुका है, बाकी विभागों में हुआ नहीं है। Shrimati Sheila Devi versus state of HP, ये है कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विसेज को पेंशन बेनिफिट के लिए लागू करने का, और इसमें जो है जो आयुर्वेद डिपार्टमेंट से ये केस गया था, बड़े विस्तार से हम इस बारे में बात कर चुके हैं। और ये जो शीला देवी पिटिशनर हैं, इनके हस्बैंड आयुर्वेदिक डॉक्टर थे जिनकी डेथ हो गई थी, इनको इनका हमने एक इंटरव्यू भी छापा था Divya Himachal में, उसको भी वो भी लोगों ने वो भी देखा होगा।
तो लास्ट है Taj Mohammad versus state of HP और इसी के साथ कनेक्टेड है Lekhraj versus state of HP. ये मामला है कॉन्ट्रैक्ट की जो सर्विस है डे ऑफ अपॉइंटमेंट से सीनियरिटी, पेंशनरी बेनिफिट और पे बेनिफिट यानी कि फाइनेंशियल बेनिफिट देने का, कॉन्सिक्वेंशियल बेनिफिट सारे इसमें मिलने हैं। सिर्फ इस पांचवें केस के अलावा बाकी चार केस फाइनलिटी प्राप्त कर चुके हैं, राज्य सरकार को लागू करने हैं, बचने का कोई तरीका नहीं है। जो ताज मोहम्मद वाला केस है इसमें सिविल सप्लाई ने हाई कोर्ट में पिटीशन डाल रखी है, रिव्यू पिटीशन, और उसमें अभी सुनवाई होनी है, तो उसका एक बहाना ज़रूर है क्योंकि इसी के बाद जो इसमें जब फाइनल चीज़ें आ जाएंगी तो फिर तो जो फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन है वो ह्यूज है इस पूरे मामले में। इसीलिए राज्य सरकार ने, फाइनेंस सेक्रेटरी ने 22 तारीख को 4 बजे बैठक बुलाई है राज्य सचिवालय में। सभी एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज को इसमें बुलाया गया है, ब्रांच ऑफिसर्स को भी पूरे रिकॉर्ड के साथ बुलाया गया है। और अभी तक की जो प्राइमरी सूचना है कुछ केसेस को लेकर जिसमें पेंशनर्स का भी मामला है, सरकार himachal हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट मूव कर सकती है। हालांकि 22 तारीख को डिसीजन होगा कि क्या करना है, कौन सा लागू करना है, कैसे लागू करना है और जो फाइनेंशियल पोजीशन है स्टेट की उसके मुताबिक किस तरह से इसको लागू किया जा सकता है। तो ये जो कैबिनेट 25 तारीख को है और 22 तारीख को ये बैठक बुलाई गई है, 21 तारीख को चीफ सेक्रेटरी विदेश, विदेश दौरे से वापस आएंगे और उसके बाद 22 तारीख को ये मीटिंग होगी और 25 तारीख को कैबिनेट है। तो कैबिनेट से पहले ये सबसे बड़ा इंसिडेंट है, सबसे बड़ा मामला है जो जिसकी हलचल अभी है और इसी के अनुसार फिर कैबिनेट में केस जाता है या नहीं उसको देखना होगा, क्योंकि राज्य सरकार क्या व्यू लेती है इस पूरे मामले में। जहां तक बात है डीए की, वो तो अलग बात है, लेकिन अभी जो एरियर्स का भुगतान है वो बहुत पेंडिंग है और पिछले इस सरकार के बनने के बाद एरियर की एक भी किश्त अभी तक कर्मचारियों को नहीं दी जा सकी है। इसीलिए कैबिनेट से पहले ये सबसे बड़ी हलचल देखने की होगी। इसमें जो भी डिसीजन होगा हम आपको उससे अपडेट करेंगे। आपकी क्वेरी अगर कोई है तो इसी कमेंट बॉक्स में और डालें ताकि हम उसके बारे में कोई नई इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा सकें। आप सब लोग लाइव जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया।